नमस्कार दोस्तों, I am sure कि आप सबने journalist rana ayyub का नाम सुना होगा, लेकिन रिसेंटली अभी क्या हुआ है कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने आरोप लगाया है money laundering का। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जिनका मेन काम है कि देश के अंदर अगर कोई भी money laundering वगैरह जैसी चीजें हो रही हैं उसको रोकना। तो यहां पर आप देख सकते हो ED attaches 1.7 crore in bank accounts linked to Rana Ayyub. Basically का अगर आप ये पूरा मामला देखोगे तो रिलीफ वर्क का है, मतलब कहीं ना कहीं आरोप ये लगाया जा रहा है कि rana ayyub ने रिलीफ वर्क के मामले में लोगों से क्राउड फंडिंग करवाया, पैसे जुटाए और उसका सही इस्तेमाल नहीं किया। तो उसका डिटेल से हम समझेंगे, ईडी के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको जो सभी एमसीक्यूज हैं वो यहां पर मिल जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे अभी एग्जैक्टली हुआ क्या है। कल की ही बात है, थर्सडे को यहां पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने एलिगेशन लगाया है बेसिकली, और यह कहा है कि क्राउड फंडिंग प्लेटफॉर्म कीटो, ये जो के ई डबल टी ओ, ये एक प्रकार का वेबसाइट है, ऑर्गेनाइजेशन वेबसाइट है, वहां पर rana ayyub ने काफी सारे पैसे जुटाए और उस पैसे का सही इस्तेमाल नहीं किया। मतलब कि कहीं ना कहीं लॉन्ड्रिंग को लेकर यहां पर आरोप लगाया जा रहा है। यह कहा जा रहा है कि वो पैसा जो है अपने पर्सनल एक्सपेंसेस पर खर्च कर दिया और टोटल अमाउंट यहां पर जो अटैच किया गया है ईडी के द्वारा वो अभी के लिए 1.77 crore बताया जा रहा है। इसके अलावा एजेंसी ने यह भी आरोप लगाया गया है कि rana ayyub ने फेक बिल्स बनाए हैं ताकि एक्सपेंसेस को दिखाया जा सके, मतलब कि वो एक्सपेंसेस सही तरीके से नहीं हुआ जिस चीज के लिए जुटाया गया था पैसा। मतलब कोई भी एनजीओ होता है वो एक पर्पस के लिए पैसा जुटाता है तो उसका सही इस्तेमाल होना चाहिए। तो ये आरोप लगाया गया है कि फेक एक्सपेंस दिखाने के लिए यहां पर जो बिल है वो जनरेट किया गया, फिक्स डिपॉजिट करा लिया उन्होंने 50 लाख रुपए का। इस तरह के सभी आरोप आपको देखने को मिलेंगे। पहला क्वेश्चन आपके मन में आएगा कि ये रजिस्टर कैसे हुआ, मतलब ये केस सामने आया कैसे। बेसिकली ये पिछले साल का मामला है सितंबर के महीने में, जब यहां पर एक कंप्लेनेंट है विकास संकृत्यायन, तो उनके द्वारा यहां पर आरोप लगाया गया था और उनके द्वारा एफआईआर दर्ज किया गया। तो गाजियाबाद में गाजियाबाद पुलिस के द्वारा एफआईआर दर्ज किया गया पिछले साल सितंबर में, और ये बेसिकली पब्लिक मनी को इलीगल तरीके से एक्वायर करने का मामला था और इसीलिए जो इन्वेस्टिगेशन है वो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने स्टार्ट कर दी। जो कंप्लेनेंट थे उनके द्वारा यहां पर यह क्लेम किया जा रहा था कि rana ayyub ने भारत के अंदर तीन प्रकार के कैंपेन के माध्यम से फंड जुटाया था। देखिए तीन कैंपेन कौन-कौन से हैं। एक तो यहां पर rana ayyub के द्वारा यह बोला गया कि जो स्लम ड्वेलर्स हो गए, फार्मर्स हो गए, उनके लिए उनको फंड जुटाना है, तो एक फंड ये हो गया। दूसरा फंड यहां पर जो आसाम, बिहार, महाराष्ट्र के लोगों को हेल्प करने के लिए, रिलीफ वर्क करने के लिए ये वाला दूसरा फंड बनाया। और तीसरा फंड आपको याद होगा कोविड नाइनटीन के समय काफी लोग इंपैक्ट हुए थे, उनको मदद करने के लिए बनाया गया था। तो ये तीन फंड यहां पर rana ayyub ने बनाए और लोगों से मदद मांगी कि आप इसके अंदर कंट्रीब्यूशन करिए और हम आपकी मदद करेंगे। लेकिन यहां पर आरोप यह लगाया गया है कि ये सभी पैसा यहां पर उन्होंने बाहर से भी जुटाया था, मतलब कि फॉरेन कंट्रीज से जुटाया था, जो कि विदाउट अप्रूवल था एफसीआरए के, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। अगर आप कोई भी पैसा बाहर से मंगाते हो, भारत के बाहर से, तो आपको प्रॉपर अनुमति लेनी होती है, सर्टिफिकेट लेना होता है, तभी जाकर आप बाहर से पैसा जुटा सकते हो। तो ये एक उल्लंघन किया गया, ऐसा आरोप लगाया गया कंप्लेनेंट के द्वारा, जो गाजियाबाद पुलिस ने एफआईआर दर्ज किया था। और पिछले साल ही यहां पर rana ayyub ने ये सारे जो एलिगेशंस हैं उसको खारिज कर दिया था, कहा था कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने जो भी इन्वेस्टिगेशन की है उसके अंदर उन्होंने क्या कहा है। देखिए, उनके द्वारा यह बोला गया है कि इन तीनों फंड के अंदर अगर आप देखोगे ना, ये जो तीनों फंड मैंने आपको बताया, इन तीनों फंड के माध्यम से rana ayyub ने 2.69 करोड़ रेस किए थे। और लार्जली क्या किया था कि वो जो पैसा है वो अपने सिस्टर के अकाउंट में और उनके जो पिता हैं उनके अकाउंट में ट्रांसफर किया था। जैसे कि इस पूरे अमाउंट में अगर आप देखिए तो 72 लाख उन्होंने अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, 37 लाख अपने सिस्टर के अकाउंट में और 1.6 करोड़ उन्होंने अपने पिता के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, जितना भी पैसा रेस किया गया था। और आगे चलकर इनका जो पैसा है, अपने सिस्टर और फादर का जो पैसा है, ये अपने अकाउंट में फिर ट्रांसफर कर लिया। मतलब कि कहीं ना कहीं ये इस तरह के आरोप आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो मेन एलिगेशन ये लगाया जा रहा है कि क्योंकि उन्होंने यहां पर पैसा पब्लिक से जुटाया था तो एक्सपेंस कहीं ना कहीं दिखाना था, तो वो एक्सपेंस वो कहां दिखा सकते थे, तो उन्होंने एक प्रकार से फेक बिल्स जनरेट कर लिए कि हमारा एक्सपेंस यहां हुआ है, हमारा एक्सपेंस दूसरी जगह हुआ है। और आप देख सकते हो कि यहां पर इन्वेस्टिगेशन का यह कहना है कि रफली rana ayyub ये कह रही थी, जब rana ayyub से सवाल पूछा गया एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का, तो rana ayyub का कहना था कि 60 लाख से 70 लाख रुपए हमने रिलीफ वर्क में खर्चा किया है। लेकिन एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का अब यह कहना है कि जो भी उन्होंने स्टेटमेंट देखे हैं बैंक अकाउंट के, क्रेडिट कार्ड एक्सपेंडिचर देखे हैं, उसमें करीब 28 लाख का ही एक्सपेंस दिख रहा है। तो इतना ज्यादा एक्सपेंस rana ayyub के द्वारा बताया जा रहा है कि जो कि नहीं हुआ है, ऐसा यहां पर एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट कह रही है। इसके अलावा यहां पर उनके द्वारा फेक बिल्स जो हैं वो फाउंड किए गए हैं, जिसके अंदर आरोप यह भी लगाया गया है कि rana ayyub ने अपना जो पर्सनल ट्रैवल है एयर का, मतलब आप जा रहे हो एक जगह से दूसरी जगह, दिल्ली से बॉम्बे या कहीं पर भी जा रहे हैं, पर्सनल जो ट्रैवल है उसको भी एक्सपेंस में यहां पर काउंट कर लिया है। ये एलिगेशंस आपको देखने को मिलेगा। देखिए यहां पर अल्टीमेट एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट कहना क्या चाह रहा है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके पहले बार बार मैं आपसे ईडी की बात कर रहा हूं, इसके बारे में थोड़ा सा आपको अच्छे से पता होना चाहिए। देखिए ये हमारे देश के अंदर जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है, साथ ही साथ जो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी है उसका काम करती है, ताकि देश के अंदर जो इकोनॉमिक से रिलेटेड कानून है, जो इकोनॉमिक क्राइम है, उसको यहां पर रोका जा सके। और ये अगर आप देखोगे प्रेजेंट में तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू है, उसमें आता है। पहले क्या हुआ था, इसकी जो ओरिजिन हुई थी 1956 में हुआ था फर्स्ट में, और उस समय उसको बोला जाता था एनफोर्समेंट यूनिट, और वो आता था डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंदर। लेकिन आगे चलकर इसका जो नाम है वो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट या डायरेक्टरेट ऑफ एनफोर्समेंट कर दिया गया और इसको ट्रांसफर कर दिया गया डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर। आज के डेट में अगर आप देखोगे तो इसका मेन दो एक्ट है उससे रिलेटेड काम है। एक है आपका फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 और दूसरा है prevention of money laundering act 2020। तो इसके तहत इनको पावर मिली है कि जो इकोनॉमिक ऑफेंसेस हैं उसको यहां पर रोका जाए। तो फाइनली अब मैं आपको बताता हूं कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट क्या इल्जाम लगा रहा है rana ayyub के अंदर। उनका यह कहना है कि जो भी हमने इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट किया है उसमें क्लियर साबित होता है कि जो फंड रेज किया गया था जिस चीज के लिए, जिस चैरिटी के लिए, वो प्री प्लान्ड और सिस्टमैटिक मैनर में किया गया था और उसका सही इस्तेमाल नहीं किया गया। मतलब जिस पर्पस के लिए आपने रेज किया था फंड वो आपने उस जगह इस्तेमाल नहीं किया है। इंस्टेड अगर आप देखोगे तो यहां पर जो rana ayyub है उन्होंने अपना सेपरेट करंट बैंक अकाउंट करा लिया और उसके अंदर पैसा ट्रांसफर कर दिया। इसके अलावा आरोप एक और बहुत गंभीर लगाया गया उनके ऊपर कि 50 लाख का उन्होंने फिक्स डिपॉजिट खोल दिया और उसको यहां पर यूटिलाइज नहीं किया, मतलब यहां पर उसको खर्च नहीं किया गया। वैसे मैं आपको बता दूं ईडी ने यह बात भी कही है कि 74 लाख रुपीस उन्होंने ट्रांसफर किया है पीएम केयर फंड और जो सीएम रिलीफ फंड है ना, आपने देखा होगा स्पेसिफिकली कोविड से रिलेटेड लोगों को मदद करने के लिए ये फंड बनाया गया था, स्टेट लेवल पर सीएम फंड और सेंट्रल लेवल पर पीएम फंड। तो वहां पर इन्होंने 74.5 लाख रुपीस जो है वो ट्रांसफर किए हैं, ऐसा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट करा है। लेकिन ये जो 50 लाख का फिक्स डिपॉजिट है ना, यहां पर जब पूछा गया rana ayyub से कि आपने ये फिक्स डिपॉजिट क्यों करा लिया, तो उनका कहना था कि मेरे बैंक मैनेजर ने मुझे एडवाइस किया था कि आपको इस पर कुछ इंटरेस्ट मिल जाएगा और आगे चलकर आप हॉस्पिटल वगैरह जो भी बनाना चाहते हो वो आप इस पैसे की मदद से बनवा सकते हो, ऐसा rana ayyub कह रहे थे। लेकिन फिर बैंक मैनेजर का कहना था कि हमने ऐसा कोई भी एडवाइस rana ayyub को नहीं दिया। मतलब कि यहां पर आपको एलिगेशन, काउंटर एलिगेशन, इस तरह की चीजें देखने को मिलेंगी। और इनसे जब क्वेश्चन पूछा गया, ऐसा बताया गया है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के सोर्सेज के द्वारा, जो मीडिया में खबर चल रही है, कि rana ayyub एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी कि उनका एग्जैक्ट जो एक्सपेंसेस है वो कहां पर गया था। तो अब देखना होगा कि एग्जैक्टली अब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट क्या करती है, कहां तक पूरा मामला जाता है, rana ayyub का किस तरह का बयान आता है। लेकिन अभी के लिए ये पूरा मामला था। आई होप कि जो भी कुछ हुआ है, साथ ही में जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है वो आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि अभी मैंने ईडी की बात की तो इससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट हैं उनके, जो ह्यूमन रिसोर्सेज होते हैं, जो ऑफिशियल्स होते हैं, उससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट, इसको ध्यान से पढ़िए, बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, आप इसका राइट आंसर टेलीग्राम पर भी ले सकते हैं। और मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.